हेलो बच्चों कैसे हैं आपसा आशा है आपसा स्वस्त और प्रिसंद होंगे देखिए अब ठंड का मोशन सुनू हो गया तो थोड़ा सा ध्याजर कियेगा ठंड में बहुत कम गोंगी एका और अपनी पढ़ाई पर विशेज ध्यांदी दियेगा आज आप लोग अपनी Hindi वियात्र क्यों पूपिका लिए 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 लियू रचना आज हम आपको बाद 14 पढ़ा जोंके, बाद 14 है गिंती, इसमें अंग्रेजी की गिंती और हिंदी की गिंती को शब्दों में लिखना, आंकों में और शब्दों में लिखना दोनों हम पताया जाएगा, जैसे आपने वाइंटू पढ़ा होता ना, तो उसी चीज़ को हम हिंदी पे पढ़ेगे, कि हिंदी में उसको कैसे लिखते हैं, और उसको शब्दों में हिंदी में कैसे लिखा जाता है, चलिए, देखे, पेर नमर 44, बच्चों, गिंती से हम किसी वस्तू की संख्या गिन चकते हैं, आएगे, गिंती सिखे, गिंती हमें आएगी, तभी हम किसी चीज को गिन पाएगे, या काउंट करवाएगे, चाहे हो वस्तू हो, व्यक्ति हो, सामान हो, जब कुछ भी हो, आपने के लिखे हमें गिंती आने चालिए, ठीक है, तो जैसे आप बन गिते हैं, वैसे ही हिंदी में एक दो तील गिते हैं, अब हम हिंदी की गिती आंको और शब्दों दोनों में गितकर आपको बताएगे, ये बन लिखा हुआ है, तो बन को हिंदी में कैसे खेंगे आंक में, ये हो गया हिंदी का आंक है, बन बन, एक, ये है आपका दो, यह है तीन, यह है चाण, और यह है पांस, यह है छे, यह है साथ, यह है आद, यह है नौ. और यह है दस. यह मैंने आपको अंकों में लिपे जिकाया है. Hindi थी Hindi अंकों में. अब इसी शीपों हाlia हापको श्ब्तों में लिपे जिखाएंगे. एक कैसे लिखेंगे एक दो तीन चार पांच चार साथ आज नौ और दस ये हिंदी की दिन ती शब्दों के हैं ठीक हैं? तो आप इसको ध्यान से अप्रिवार कॉपी में इसको अभ्यास करेंगेगा आँकों में और शब्दों में इंदी इंदी आँकों में और शब्दों में इसी तगर से आगी की भी संध्या सुनिये पेड नंबर 45 अब यहां पादी की 11 से लिखा हुआ है 11 कैसे लिखेंगे आपकों कीशे भी लिखा दिखारें लिखेंगे बड़ officer कि भी भार बार इरा कि युँता प्दरा आपकों में सूला सुला नपकों में हावा है 11 यह 20, यह मैंने इसको किंदी किंदी आंकों में लिखी है, ठीक है, अब हम किसी को शब्दों में लिख रहा है, देखिए यार्णdı, वार्णखर मैं इर्णड़ आंकों म् धन्रम न辉नले境 रखेग सर्णड़ पार्ण़ सोला हम सत्राम कारा हम उनिस और बीस ठीक है यह आपकी गुट में देखी इस तरह सी पहा है आपको इस तरह सी पहा है ठीक है ठीक है अठारण ठीक है यारण, बारण तेरण, चौदब पंदरण, सोलाँ सत्रण, अठारण उनिस और बीस ठीक है इसके बार भी और आगे वित्य दी गई है यह सो तक दी नहीं है आपको 22 24 25 26 28 29 31 32 37 33 34 35 36 37 38 49 40 आपको चारण भ्यान दीजिएगा और इसको इसी तरह से बोलने का प्यास सकेगा इसके बाद है साथ बच्चो जो हिंदी में साथ है वो इंग्लिश में 60 ठीक है इससी में ध्यान देता अब 61 से सुरू करना है न तो हिंदी में क्या बोलेगे 61 62 63 65 66 68 79 71 72 73 74 75 75 76 76 76 77 88 89 81 82 84 85 87 89 90 90 91 91 91 91 93 94 95 97 99 100 100 800 100 100 95 900 100 100 100 100 100 ठिक है बच्चो आप इसको पूरा पढ़िएगा और एक से फचास तक हिंती के अंकों में और श़ब्दों में भी लिखनेना अभ्यास करेंगे यह आपका गृत कारिया है आपको गिंत से फचास तक अंकों और शब्दों में दोनों ही आपको लिखना आना चालें ओके, Thank you students, हम आगे अभ्यासकार आपको अभ्यकात्तर आएंगे